इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए उत्तराखंड BJP अध्यक्ष Mahendra Bhatt मौजूद है। सर, कल BJP सांसदों की बैठक हुई जिसमें आप भी मौजूद थे, मुख्यमंत्री भी मौजूद रहे। किन मुद्दों को लेकर चर्चा हुई है?
देखिए, जब भी लोकसभा का सत्र होता है तो एक राजनीतिक दल के संगठन के अध्यक्ष होने के नाते कार्यकर्ताओं द्वारा लोकसभा अनेकों विषय आते हैं जो लोकसभा के लिए उठाए जाते हैं। लोकसभा के उन विषयों पर चर्चा होती है। सांसदों के मन में क्या है, किन विषयों को लेकर वो सदन में विषय रख रहे हैं, उस पर भी सामूहिक रूप से चर्चा हुई। और अनेकों, वैसे तो देश के प्रधानमंत्री मोदी जी उत्तराखंड की बहुत चिंता करते हैं। हमारे यहाँ अन्य सारे जितने विभाग हैं भारत सरकार के, उनका बहुत बड़ा योगदान उत्तराखंड के विकास में रहता है। तो भी बहुत से विषय हैं जिन विषयों पर स्वाभाविक रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी सांसद भी चर्चा करते हैं। सांसद और मुख्यमंत्री जी के समन्वयक चर्चा के बाद कुछ विषय ऐसे होते हैं जो हमको केंद्रीय मंत्रियों के सम्मुख रखने पड़ते हैं, उन विषय की एक चर्चा हुई। दूसरा, क्योंकि अब लोकसभा का चुनाव है तो लोकसभा के चुनाव की दृष्टि से सांसदों के कार्यक्रम संगठन के नजरिए से चले और उनके प्रवास के कार्यक्रम ने तय किए हैं, उस उन कार्यक्रम की चर्चा हुई। खासतौर पर अभी पाँच और छह तारीख को पंचायत प्रतिनिधियों का सम्मेलन रामनगर में होने वाला है, उसमें वहाँ के सांसद रहे। बारह तेरह में गढ़वाल का सम्मेलन होने वाला है, तो गढ़वाल के हमारे सांसद स्वरूप यहाँ के सम्मेलन रहे। पंचायत राज मंत्री हैं, ग्राम विकास मंत्री का उसमें मार्गदर्शन है। केंद्र का और राज्य सरकार की योजनाओं का क्रियान्वयन का केंद्र ग्राम पंचायत है, इसलिए ग्राम पंचायत भी हमारी कार्य की एक अंग के रूप में कार्य करे, इस भाव के साथ सांसदों को सारा विषय उनके सम्मुख रखा गया है। इसके साथ साथ अब लोकसभा स्तर की बैठकें हमारे सभी जो विधायकों के साथ लोकसभा स्तर पर सांसद लोग करें। अनेकों बड़ी बड़े बूथ हैं जिन बूथों में पहले हम रात्रि प्रवास का कार्यक्रम करते थे, इस बार भी तय किया गया कि सांसदों के रात्रि प्रवास के कार्यक्रम हो, कार्यकर्ताओं की दैनंदिन कुछ न कुछ चीजें, कुछ विषय रहते हैं जिन विषयों का समाधान भी आवश्यक होता है, उसके लिए सांसदों से चर्चा हुई है। भविष्य के अंदर हमारे पार्टी के जो पंच परमेश्वर का सम्मेलन हम लोग करने वाले हैं, हम लोग अपनी बूथ कमेटी का सम्मेलन करने वाले हैं, इन सब सम्मेलनों में कार्यकर्ताओं का मार्गदर्शन सांसदों के रूप का भी उनको मिले, इस भाव के साथ चर्चा हमने कल की है।
तो समझा जाए कि अब सांसद ज्यादा से ज्यादा अपने क्षेत्रों में रहेंगे चुनाव तक।
हाँ, ग्यारह सितंबर के बाद क्योंकि पार्लियामेंट समाप्त हो जाएगी ग्यारह अगस्त, और उसके बाद उनका सीधा अपने क्षेत्र में होगा और हम भी अब सारे कार्यक्रम सांसद केंद्रित कार्यक्रम करने वाले हैं।
इसके साथ ही सर, आप लोग तो तैयारी में जुटे ही हैं, कांग्रेस पार्टी भी उत्तराखंड में तैयारियों में जुटी है, rahul gandhi पदयात्रा भी करने वाले हैं। किस तरह से देख रहे हैं कांग्रेस की तैयारी को?
पिछले आठ महीने से rahul gandhi आ रहे हैं, rahul gandhi आ रहे हैं, ये हम सुन रहे हैं।
और हमने तो निमंत्रण दिया था, बद्रीनाथ जी के कपाट खुल गए, माँ गंगोत्री के कपाट खुल गए, केदारनाथ चारों धाम के कपाट खुल गए हैं। अभी तक ना तो rahul gandhi जी दर्शन करने आए, ना सोनिया गांधी जी आई, ना प्रियंका जी आए। अब तो ये लगता है कि जो कांग्रेस का केंद्रीय नेतृत्व है वो उत्तराखंड के कांग्रेस नेतृत्व पर बहुत ज्यादा विश्वास नहीं कर रहा है, उनको गुमराह कर रहा है। और इशू है नहीं, जब इशू होते नहीं है तो कांग्रेस के कार्यक्रम हमारे कार्यक्रम आधारित हो जाते हैं। आजकल मैं देख रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी क्यों क्या, भारतीय जनता पार्टी ऐसा क्यों कर रही है, इन विषयों को लेकर अपने इशू लाए ना। आप भी सरकार में रहे, आपने क्या किया जनता को बताओ, थोड़ा जनता को पता लगना चाहिए कितनी सड़कें थी, अब कितनी सड़कें बन रही हैं, क्या आप लोगों ने क्या उसका उसका खाका लेकर जनता के बीच में जाएंगे तो एक लोकतांत्रिक व्यवस्था से बहस भी हो सकती है, चर्चा भी हो सकती है। लेकिन कांग्रेस नाकाम सिद्ध रही है, इसलिए उत्तराखंड इतिहास बदला है। पुष्कर धामी जी के नेतृत्व में हम लोग रिपीट हुए हैं और अब तो उत्तराखंड में लंबे समय तक भारतीय जनता पार्टी सरकार रहेगी, ऐसा मैं विश्वासपूर्वक कह सकता हूँ।
आपको लगता है कि जिस तरह से BJP लगातार तैयारी कर रही है, मंथन 2024 को लेकर कर रही है, वैसे में कांग्रेस पार्टी कहीं नहीं है इसके बीच में?
नहीं, नहीं, कांग्रेस तो हार से मानसिक संतुलन खो चुकी है। आज कांग्रेस पे ना नेतृत्व है, ना कांग्रेस पे कार्यक्रम है और ना कोई विजन रखती है। और मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि मैंने पिछले दिनों अनुभव किया है कि अपने कार्यक्रम का कोई एजेंडा अभी तक कांग्रेस ने लोगों के सम्मुख नहीं रखा। आप करना क्या चाहते हैं, ना केंद्र में कहीं दिखाई देता है, ना राज्यों के अंदर दिखाई देता है। BJP क्या कर रही है इसका विरोध करना, ये लोकतंत्र में सार्थक सिद्ध नहीं होता है। आप बताइए ना, हम यूसीसी लाए, आप यूसीसी सुझाव दीजिए। आप ये कहने की स्थिति में यूसीसी सही है कि लाना चाहिए नहीं लाना चाहिए, ये कहने की स्थिति में आप है नहीं। जबरन धर्मांतरण का कानून उत्तराखंड का हम लोग को लेकर आए, आप ना उसके समर्थन में ना विपक्ष में। BJP लाई है, विरोध करना है, लेकिन आपका नजरिया क्या है धर्मांतरण विधेयक पे? नकल विरोधी कानून उत्तराखंड का पुष्कर धामी जी लाए, आप, आपकी सरकारों में नकल का जो प्रभाव था उसको समाप्त किया है, आपको स्वागत करना चाहिए, उसका विरोध करना चाहिए। इसलिए कांग्रेस मैं कहता हूँ बिल्कुल मुद्दाविहीन और हो गई है। और इसलिए केवल हमारे कार्यक्रमों पर राजनीतिक रोटी सीखेंगे तो जनता भली भांति उसी को समझती है। और मैं कह सकता हूँ भारतीय जनता पार्टी का जो गढ़ आज उत्तराखंड बना है उसमें जनता का बहुत बड़ा योगदान है और अच्छे कामों के लिए जनता का आशीर्वाद सहयोग हमको मिलता रहेगा।
एक और आखिरी सवाल है कि मणिपुर के मामले की अगर बात करते हैं हम तो रोजाना लोकसभा और राज्यसभा में हंगामा देखने को मिल रहा है। आज कांग्रेस पार्टी की तरफ से अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस पेश किया गया जिसे मंजूरी मिल गई है। अब चर्चा इस पर होगी, किस तरह से इसको देख रहे हैं आप लोग, क्योंकि सरकार पर गंभीर आरोप विपक्षी पार्टियों के सांसद लगा रहे हैं।
देखिए, मणिपुर की घटना का कोई समर्थन नहीं कर सकता। हम तो बंगाल में हो, राजस्थान में हो, छत्तीसगढ़ में हो, जहां भी मातृशक्ति अपमान होता है सारी पार्टी आ, उसके खिलाफ हम लोग रहते हैं। और हमने शुरू से ही मणिपुर घटना पर भी मुख्यमंत्री जी ने खुद पार्लियामेंट के बाहर मणिपुर घटना को एक प्रकार से दुर्भाग्यपूर्ण घटना बताया। लेकिन ये भी एक नई बात हो रही है कि सदन के अंदर प्रधानमंत्री जी अपने मंत्रिमंडल के जो सदस्य हैं, मंत्रिमंडल को वक्तव्य देने के लिए बोलते हैं, और ये होता है हमेशा। संविधान की जो मर्यादा है, कार्य पद्धति है, उसमें मैं तो ये मैं जब विपक्ष में भी विधायक रहा हूँ तो जब हमारे किसी प्रश्न पर मंत्री उत्तर देने के बजाय अगर मुख्यमंत्री देने लगते थे तो विपक्ष हंगामा करता था, मंत्री बोले, मंत्री बोले। ये पहली बार हो रहा है, modi बोले, modi बोले। और ये अविश्वास प्रस्ताव भाजपा के लिए एक स्वर्णिम अवसर लेकर आएगा, क्योंकि modi जी का जो वक्तव्य होगा उससे काट की कोई गुंजाइश इन पर है नहीं, ना इन पर उसको तथ्य है। और modi जी तो चाहते ही थे, मुझे तो कई बार लगता है कोई ईश्वरीय शक्ति काम करती है कि modi जी को पार्लियामेंट में बुलाकर modi जी का उस समय का ही बयान प्रचलित हो रहा है जब उन्होंने कहा था अवसर आएगा दो हजार तेईस में आप मेरे खिलाफ विश्वास लाएंगे, और वो विश्वास कांग्रेस के लिए और आ, उनको गर्त में भेजने का काम करेगा।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है 2024 को लेकर तैयारियां तेज है और जिस तरह से तैयारी BJP कर रही है उसके सामने कांग्रेस पार्टी कहीं भी नहीं है। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।